इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि करेक्टर सर्टिफिकेट, इसे police verification certificate भी बोलते हैं। तो आप लोग अपने मोबाइल से कैसे बनाओगे, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। साथ में आपको बना के डाउनलोड भी करके दिखाएंगे किस तरह से आप लोग डाउनलोड करोगे, फुल डिटेल से बताने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिए। आप स्क्रीन पर देख रहे देख पा रहे होंगे ये कि police verification यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट है। चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि police verification certificate या इसे इंग्लिश में करेक्टर सर्टिफिकेट बोलते हैं। इसकी ज़रूरत हमें कब पड़ती है? जब हम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, वहाँ पर देखा जाता है हमारा रिकॉर्ड कि हम क्रिमिनल तो नहीं। अगर आप प्राइवेट जॉब करना चाहते हो किसी फैक्ट्री वगैरह में, तब भी आपका चरित्र प्रमाण पत्र वहाँ मांगा जाता है। अन्य जगहों पर भी आपका चरित्र देखने के लिए चरित्र सर्टिफिकेट जो का आपका चरित्र प्रमाण पत्र लगता है। इससे आपका चरित्र पता चलता है कि आप क्रिमिनल तो नहीं हो। तो आप लोगों के कुछ क्वेश्चन थे, चरित्र प्रमाण पत्र कितने दिन में बन जाता है, चरित्र प्रमाण पत्र डाउनलोड कैसे करें, चरित्र प्रमाण पत्र मोबाइल से ऑनलाइन कैसे करें, चरित्र प्रमाण पत्र कितने दिन तक मान्य होता है, क्या थाने जाना पड़ता है चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था कि चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कितने रुपए लगते हैं, चरित्र प्रमाण पत्र डाउनलोड नहीं हो रहा तो क्या करें। ये सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं, वीडियो पूरा देखिएगा। ये वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आप अपना तो बना सकते हैं, दूसरे का भी चरित्र प्रमाण पत्र आप ऑनलाइन करके बना सकते हो। जब आप चरित्र प्रमाण पत्र ऑनलाइन कर दोगे उसके बाद आपको एक स्लिप जनरेट होगी जो वो आपको मिलेगी, जो कि रिक्वेस्ट नंबर होगी, जो आपका चरित्र प्रमाण पत्र संख्या होगा। रिक्वेस्ट नंबर आपका जो है चरित्र प्रमाण पत्र संख्या होगी आपकी संख्या। और उस स्लिप में आपके थाने का नाम, आपका नाम और रिक्वेस्ट नंबर लिखा होगा। उसके बाद आपका डेट आपकी लिखी हो गई और आपका थाना नीचे जो भी थाना है वो उस थाने का नाम लिखा होगा। चरित्र प्रमाण पत्र आप दो प्रकार से ऑनलाइन कर सकते हो। एक पुलिस की ऑफिशियल साइट पर जाके आप इसे ऑनलाइन कर सकते हो। दूसरा आपके लिए सुविधा के लिए रहेगा जो यूपी पुलिस का एप्लीकेशन है यूपी कोप, उसके माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे जो आपका जो police verification होता है इन स्टेपों से कंप्लीट होता है। पहला आपका यहाँ पर स्टेप होता है अपने जो भी आपका थाना है वहाँ से होगा। उसके बाद आपका जो है डी सी आर बी से होता है, फिर डी सी आर बी से होता है, उसके बाद एल I you होता है, उसके बाद आपका एल I you होने के बाद जो है एल I you से वेरिफिकेशन होने के बाद आपका बन जाएगा। यहाँ पर स्वीकृत लिख के आ जाएगा और आप यहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको यूपी कोप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। सबसे इजी मेथड से आप इसको कर पाओगे। यहाँ पर ये देख सकते हो हमने हाईलाइट कर दिया है। आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में अपने चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको ये यूपी कोप लिख के सर्च कर लेना है। देख सकते हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे और वहाँ पर क्लिक करके इसे आप लोग डाउनलोड कर लेंगे।
अगर आप लोगों को कोई दिक्कत आती है तो टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, वहाँ पर हमसे आप कमेंट करके पूछ सकते हो जो भी आपको पूछना है। तो आपको प्ले स्टोर में आ, जा, आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर देना है यूपी कोप। देख सकते हो इस प्रकार से सर्च करोगे तो यहाँ पर हमने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, तो यहाँ आपके सामने कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो आपको इंस्टॉल का ऑप्शन आपके सामने मिलेगा। हमारे में पहले से इसे इंस्टॉल कर रखा हमने। तो वीडियो पूरा देखें और ध्यान से देखें। आप लोगों को बता दें इस एप्लीकेशन को जो ओपन करने के लिए आपका इंटरनेट कनेक्शन जो है फास्ट होना चाहिए। जिस पर इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अगर आप पहली बार इसे ओपन करोगे तो आपसे ये लॉगिन करने के लिए आपसे आईडी मांगेगा, तो अपना मोबाइल नंबर डाल के आप बेसिक डिटेल भर के इसे लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद आपको अप्लाई करना है, तो यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर लिखा सेवाएँ, तो सेवाएँ में नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा चरित्र प्रमाण पत्र का, नीचे मिलेगा घरेलू सहायता सत्यापन भुगतान सेवा, और यहीं कर्मचारी सत्यापन भुगतान सेवा और किराएदार का सत्यापन कर सकते हो आप यहीं से, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट का आवेदन जो है निवेदन कर सकते हो। तो आपको चरित्र प्रमाण पत्र बनाना है तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, नीचे चरित्र प्रमाण पत्र सेवा और इसमें पचास रुपये आपकी फीस लगेगी, ये भी आपको बता दें। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इंटरफेस इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। तो आप किसके लिए बनवा रहे हो, सामान्य बनवा रहे हो या दूसरे के लिए बनवा रहे हो? स्वयं के लिए तो आपको अपना बनवाना है तो आप स्वयं क्लिक करेंगे। जो आपने लॉगिन करते समय डिटेल भरी होगी वो यहाँ पर आपको दिखाई जा दिखाई जाएगी। जो आपका नाम होगा वो यहाँ पर दिखाया जाएगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दिखाया जाएगा। उसके बाद ईमेल आईडी जो आपने लॉगिन करके आईडी बनाई थी वो दिखाया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी एज डालना है, यहाँ से आपको एज सिलेक्ट कर लेना, आपकी उम्र कितनी है वो यहाँ पर डाल देना है। जो भी आपकी डीओबी है वो डालें। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपना ग्राम नगर जो भी शहर है वो यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपको अपना ज़िला यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, जो भी आपका ज़िला है, जैसे कि आपका जो ज़िला हो वो सिलेक्ट कर लें यहाँ से। उसके बाद अपने गांव का नाम डाल लें, जो भी आपके गांव का नाम है, हिंदी में डालना चाहें तो हिंदी में डाल सकते हैं। इसे आपके गाँव का नाम जो भी है वो डाल दें आप। जैसे ही आप अपना ज़िला डालोगे उसके बाद आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर पुलिस स्टेशन आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर पुलिस स्टेशन ऑटोमेटिक दिखाई देगा कि आपका कौन सा पुलिस स्टेशन है, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। ज़िला डालने के बाद जो भी आपका लगता हो वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको उम्र डालना है कि आप कितने साल के हो गए हो, साल और महीने का डालना है, कितने साल के और कितने महीने को हो गए हो वो अपनी निकाल के यहाँ से डालें। उसके बाद यहाँ पर कहा पूछा जा रहा है कि वर्तमान पते के साथ, वर्तमान पते के समान स्थायी पता, तो दोनों अगर पते सही हैं तो यहाँ पर चेक मार्क कर दें। उसके बाद कहा गया है क्या आपके पास देश के किसी भी हिस्से में आप या आपके परिवार के खिलाफ कोई आपराधिक रिकॉर्ड रिकॉर्ड या कोई आपराधिक कार्रवाई है? अगर नहीं, यहाँ पर आपको यहाँ पर जो है नहीं वाले ऑप्शन पर ही टिक करना है। उसके बाद आपको अपना एक फ़ोटो यहाँ पर लगा देना है। जैसे ही इस पर फ़ोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, ये आपको गैलरी में ले जाके कर देगा। तो देख सकते हो इस प्रकार से हमें यहाँ पर अभी लगाना नहीं है तो यहाँ पर आप लगा सकते हो। और यहाँ पर आपको क्या करना, मैं प्रमाणित करता हूँ कि ऊपर दी गई जानकारी सही है और यहाँ पर जमा वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जमा वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको जो है फ़ीस कटवानी पड़ेगी। आप अपने फ़ीस जो है एटीएम से या यूपीआई चलाते हो, फ़ोन पे चलाते हो, वो डाल के आप फ़ीस कटवा सकते हो। आपकी फ़ीस कट जाने के बाद आपको एक स्लिप जनरेट होगी, वो आप लोग अपने पास रख लें। और उसके बाद आपको बनवाने के लिए जो है आपको अपने, अगर आप जल्दी बनवाना चाहते हो, अगर चाहते हो कि सात आठ दस दिन में हमारा चरित्र प्रमाण पत्र बन जाए, तो आपको एक आधार कार्ड ले जाना पड़ेगा। उसके बाद एक आप अपना निवास ले जाएँ, जो भी आपका निवास है, अगर वो तहसील वाला है तो वो ले जाएँ, वरना एक प्रधान वाला ले जाएँ और वहाँ पर आप उसे ले जाएँ और वेरिफिकेशन करवा दें, तब आपका जल्दी चरित्र प्रमाण पत्र बन जाएगा। ये सब करने के बाद आपको दोबारा इसी एप्लीकेशन में आ जाना है। अब जब दोबारा आओगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एप्लीकेशन स्थिति खोजें, यानी कि आपने जो अप्लाई किया था तो आप जानना चाहते हैं आपका बना है या नहीं बना है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप सेवा का प्रकार चुनेंगे। यहाँ पर देख सकते हो ये सेवा का प्रकार है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको चुनना है कि आपने चरित्र चरित्र प्रमाण पत्र, यहाँ पर चरित्र प्रमाण और कब आपने अप्लाई किया था, किस ईयर में, आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो है सेवा अनुरोध संख्या वैकल्पिक है, आप चाहो तो अपना रिक्वेस्ट नंबर इसमें डाल सकते हो, वरना इस पर क्लिक करके आपको खोजना है। जैसे ही आप खोजोगे तो यहाँ पर दिखाई देगा आपका रजिस्टर रजिस्ट्रेशन नंबर और पंजीकरण संख्या, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर वाले पर हम क्लिक कर रहे हैं, आपको एक ही दिखाई देगा। यहाँ पर जो है कई बार किया गया था तो यहाँ तीन बार दिखा रहा है। तो आप अपना स्टेटस इस प्रकार से चेक कर सकते हो और यहीं से डाउनलोड कर सकते हो। तो देख सकते हो आप, अगर आपका बन जाएगा तो यहाँ प्रमाण पत्र डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर जो है किन किन जगहों से आपका पास हो गया वो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। अगर आपका कहीं से पास नहीं हुआ तो उसमें नंबर दिया गया है, आप नंबर पर कॉल करके उनसे अपनी समस्या बता सकते हो कि हमें जल्दी बनवाना है, तो वो लोग आपका जल्दी कर देंगे।
यहाँ पर डाउनलोड करने पर आप जब क्लिक करोगे, अगर आपका डाउनलोड नहीं हो रहा तो यहाँ पर जब यहाँ पर लंबित लिख के आ रहा था एक दो दिन का आप वेट कर लें, फिर आपका डाउनलोड हो जाएगा।
तो आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो गाइज आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर डाउनलोड नहीं हो रहा, आपका बन गया तो वेट करें और आप इसकी ऑफिशियल साइट से भी अपना आईडी डाल के वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है इसमें ये साइट चलती नहीं सही है इसकी। मेरे केस में जो है सात आठ दस दिन में ये लगभग बन जाता है। कई हमने करेक्टर सर्टिफिकेट किए हैं वो बन गए हैं, सात आठ दिन में ही बन जाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हमारे चैनल पर जो भी लेटेस्ट नौकरियां निकलती है, एजुकेशनल वीडियो आपको मिलते रहें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप टेलीग्राम पर हमसे संपर्क कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। Thank you guys.